जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। बहुत स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। पेपर की डेट आ गई है, उनतीस से आपका पेपर है और मैं आशा करता हूं कि अब आपकी तैयारी बहुत ही ज़ोरों शोर से चल रही होगी। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक छोटा सा मेरी तरफ से कॉन्ट्रीब्यूशन आपके लिए, अगर आप Awadh university B S second year के सेकेंड पेपर की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपके लिए लेके आया हूँ पिछले छः सालों में जिस टॉपिक से सवाल पूछे जाते हैं, कैसे सवाल पूछे जाते हैं, कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कंप्लीट पूरे सब्जेक्ट में आपको क्या पढ़ना है उसकी एक एनालिसिस वीडियो में लेके आया हूँ। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे पिछले पाँच छः सालों में जितने टॉपिक से सवाल पूछे गए, स्पेशली सेक्शन बी और सेक्शन सी की बात कर रहा हूँ। सेक्शन ए के जितने सवाल पूछे गए वो हमने ऑलरेडी करा रखा है, आपने इस वीडियो में देखा होगा। अब तक पाँच सालों में चालीस पचास जितने भी सवाल आए थे उन्हें हम सब कर रखा है, ठीक है। इस वीडियो में हम सेक्शन बी और सेक्शन सी में देखेंगे कि किस टॉपिक से कैसे सवाल बनते हैं। और यकीन मानिए, भरोसा रखिए, इतने क्वेश्चंस को ही आपको तैयार करना है। इतना आप तैयार कर लीजिए, अस्सी का अस्सी नंबर आप अटेम्प्ट कर पे आएंगे और जितना बेहतर लिखेंगे उतनी अच्छी आपको नंबर मिलेगी। तो हम किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों? Awadh university B Ed second year second paper, assessment of learning and action research, क्रियात्मक अनुसंधान, असेसमेंट ऑफ लर्निंग, अधिगम का आकलन और क्रियात्मक अनुसंधान। चलिए शुरू करने से पहले एक मैं डिस्क्लेमर दे दूं कि इसके पहले हमने पेपर वन के लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चंस के टॉपिक को इस वीडियो में रिलेट किया था, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। अगर यहाँ पे अगर हम सेकंड पेपर की बात करें तो सेकंड पेपर में आपको कंप्लीट क्या पढ़ना है, आइए हम यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहला सवाल दोस्तों, जहाँ से आपको डेफिनेटली सवाल आपको मिला, आप सबको पता है कि जो क्वेश्चन नंबर वन होता है दोस्तों वो सेक्शन ए होता है। वो क्या होता है? सेक्शन ए होता है। सेक्शन बी शुरू होता है क्वेश्चन नंबर टू से। दो में आपको दो ऑप्शन दिए रहेंगे, कोई एक करना रहेगा। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर तीन में आपको दो ऑप्शन दिए रहेंगे, सिमिलरली फोर में, सिमिलरली फाइव सिक्स, यानी कि इस तरीके से एक तो इस तरीके से पांच सवाल आपके सेक्शन बी में रहेंगे। दो क्वेश्चंस आपको दिया रहता है और उन दोनों में से कोई आपको एक करना होता है। Got it? अब हम बात कर लेते हैं कि सवाल कैसे सेट होगा। दोस्तों कंप्लीट आपका पहला यूनिट पिछले पाँच छः सालों में देखेंगे तो यही पैटर्न रहा है कि आपका जो पहला सवाल आता है वो इसी से रिलेटेड होता है कि क्या असेसमेंट इवैल्यूएशन, ठीक है, आकलन मूल्यांकन, आकलन और मूल्यांकन से ही संबंधित होता है। तो एक सवाल कंफर्म यहाँ से आपको देखने को मिलेगा, आकलन का अर्थ और सिद्धांत, इसके बारे में पढ़ना है आपको। मापन, आकलन और मूल्यांकन के बीच में संबंध दोस्तों, most and most most important topic, मापन, आकलन और मूल्यांकन में संबंध, ये टॉपिक आपको पढ़ना है। इसके अलावा कुछ आकलन के प्रकार हैं, दो तीन मुख्य प्रकार हैं, वो पढ़ लीजिए। यहाँ से आपको कम से कम दो सवाल आपको देखने को मिल जाएगा, आठ आठ नंबर में दो सवाल और एक सवाल आपको सेक्शन सी के पंद्रह नंबर में मिल जाएगा। कंफर्म मैं बात कर रहा हूँ, जब आपका पेपर होगा मैं आपको बताऊंगा क्या क्या पढ़ना है दोस्तों। मापन, आकलन, मूल्यांकन पढ़ लेना है और इसके कुछ प्रकार है, जैसे सतत और व्यापक मूल्यांकन, सतत और व्यापक मूल्यांकन, संरचनात्मक और योगात्मक formative and summative evaluations, English में हम बात करें तो कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशंस और फॉर्मेटिव और समेटिव, फॉर्मेटिव और समेटिव इवैल्यूएशंस, ये दो टाइप्स हैं, इनको आप ज़रूर पढ़ लीजिए। और इसके साथ ही साथ आप पढ़ लीजिए मापन, आकलन, मूल्यांकन। अब इसकी थोड़ा अर्थ, परिभाषा, आपस में संबंध देख लीजिएगा। यहाँ से आपके दो सवाल कंफर्म आपको मिलेंगे। सेकंड नंबर और थर्ड नंबर का जो सवाल होगा वो यहीं से आपको देखने को मिल जाएगा। दो सवाल तो आपको डेफिनेटली मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट कन्फ दोस्तों ये तो मोस्टली रिपीटेड सवाल है, वो सवाल क्या है, क्रियात्मक अनुसंधान। अब देखिए ये आएगा आएगा आएगा, मतलब मोस्ट प्रॉब्ली आएगा। अब क्या पूछेगा, अर्थ परिभाषा पूछ दे, क्षेत्र पूछ दे, सोपान पूछ दे, महत्व पूछ दे, इसमें से क्या पूछेगा ये हमें नहीं पता, लेकिन क्रियात्मक अनुसंधान से एक सवाल आठ नंबर में आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये सवाल, एक और सवाल है क्रियात्मक अनुसंधान, अपने विद्यालय की किसी समस्या पर एक क्रियात्मक अनुसंधान की रिपोर्ट तैयार करना। इस वीडियो में हमने बात करी थी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा, फिर से मैं वीडियो बना भी दूंगा। तो ये क्या है, क्रियात्मक अनुसंधान पर एक प्रस्ताव या रिपोर्ट तैयार करना, विद्यालय से संबंधित किसी भी एक, अ, समस्या पे रिपोर्ट या प्रस्ताव तैयार करना, या फिर वो कहते हैं ना हाइपोथेसिस को हिंदी में क्या कहते हैं, हाइपो परिकल्पना का निर्माण करना। कहते हैं कि क्रियात्मक अनुसंधान किसी विद्यालय से संबंधित किसी एक समस्या पे हाइपोथेसिस यानी कि परिकल्पना का निर्माण करिए। इस तरीके से सवाल आपसे पूछा। तो अभी तक आपने क्या देखा, मापन, आकलन, मूल्यांकन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, संरचनात्मक और योगात्मक मूल्यांकन, क्रियात्मक अनुसंधान। इंग्लिश बात करें तो मेजरमेंट, असेसमेंट और evaluation, continuous and comprehensive evaluation, formative और समेटिव इवैल्यूएशन और एक्शन रिसर्च के मीनिंग, डेफिनेशंस, स्कोप्स और इसका पर्पस, और एक prepare a report on schools problem, I mean prepare an action research report, ठीक है। चलिए यहाँ तक बात हो गई। अब मोस्टली एक सवाल, दो सवाल आपको यहाँ से देखने को मिलेगा, वो है टेस्ट, परीक्षण। अब यहाँ से सवाल कैसे पूछेगा, ये थोड़ा सा लेंदी टॉपिक, इसमें मैं आपकी बहुत हेल्प नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि ये जो सवाल है दोस्तों इसके थोड़े से नंबर्स ज़्यादा हैं। जैसे मान लीजिए परीक्षण में अब क्या पूछेगा, मानव मानकीकृत परीक्षण या प्रमाणीकृत, स्टैंडर्डाइज टेस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा है स्टैंडर्डाइज टेस्ट। वैसे ही मानव निर्मित परीक्षण अथवा अध्यापक निर्मित परीक्षण, मैन मेड टेस्ट या टीचर मेड टेस्ट, इस तरीके से सवाल पूछेगा। निदानात्मक परीक्षण, डायग्नोस्टिक टेस्ट, अचीवमेंट टेस्ट, और एक और आता था परफॉर्मेंस टेस्ट, परफॉर्मेंस टेस्ट उपलब्धि परीक्षण, वो तो बात एक ही चीज़ हो गई। तो इस तरीके से ये आप इसको इतना देख लेंगे, आपको यहाँ से एक सवाल तो डेफिनेटली एक से दो भी मिल सकता है, एक की गारंटी मेरी तरफ से कि आप यहाँ देख लेंगे मानव निर्मित परीक्षण और मानकीकृत परीक्षण, निदानात्मक और उपलब्ध परीक्षण, इनमें से आपको एक सवाल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको ये परीक्षण में आपको ये पढ़ लेना है। अब आइए, परीक्षण प्रणाली होती है, टेस्टिंग सिस्टम्स होता है। आप जैसे मान लीजिए बच्चों का एग्जाम लेते हैं, टेस्ट लेते हैं, तो कुछ सेमेस्टर पर, तो सवाल आपसे पूछ देगा कि सेमेस्टर परीक्षा प्रणाली से आप क्या समझते हैं, इसकी, इसकी उद्देश्य बताइए या इसके लाभ और हानि बताइए, या फिर सेमेस्टर परीक्षा प्रणाली पे अपने प्रकाश डालिए, या सेमेस्टर, सेमेस्टर परीक्षा प्रणाली पे आप क्या करिए, एक्सप्लेन करिए, ब्रीफ एक्सप्लेनेशन करिए। ठीक वैसे ही ग्रेडिंग सिस्टम, ग्रेडिंग परीक्षा प्रणाली, इस तरीके से सवाल पूछेगा।
ऑब्जेक्टिव टेस्ट दोस्तों वस्तुनिष्ठ परीक्षण और इसके प्रकार कई बार पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, इसको पढ़ लीजिएगा। तो ये आपको पढ़ना है। निबंधनात्मक एसे टाइप टेस्ट, ये सवाल है। तो ये वो टेस्ट प्रणाली है दोस्तों, टेस्टिंग सिस्टम है जिसके बारे में सवाल आपसे पूछता है सेमेस्टर। ये वो टॉपिक है जिसको आप आसानी से लिख सकते हैं, इसमें बहुत आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मगर एक बार पढ़ लीजिएगा। हालांकि मैंने वीडियो बनाया, एक बार फिर से आप पढ़ लीजिएगा। अब आइए, एक सवाल पूछता है कि वर्तमान विश्वविद्यालय परीक्षा शिक्षा एवं परीक्षा प्रणाली में कम, मतलब वर्तमान विश्वविद्यालय शिक्षा और परीक्षा प्रणाली, इसकी कमियां दोष बताइए और उसे सुधार करने के उपाय बताइए। ये आपका इंपॉर्टेंट सवाल है। यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है, बहुत अच्छा। अब मैं आपको जो बताऊंगा वो थोड़ा सा यहाँ पे आपको अटेंशन देना पड़ेगा, अटेंशन प्लीज, अटेंशन प्लीज। अब कुछ बच्चों का सवाल आता है कि numerical सवाल, जी हाँ, numerical आपसे सवाल पूछते हैं। Numerical में पांच टॉपिक है, माध्य माध्यिका बहुलक, सहसंबंध गुणांक, मानक विचलन, mean median mode, correlation coefficient और Standard deviation. ये वो पांच टॉपिक है जिससे आपसे सवाल पूछा, कुछ भी पूछ दे, अब मुझे नहीं पता, मीन पूछ दे, Median पूछ दे, कोएफिशिएंट कोरिलेशन पूछ दे, Standard deviation पूछ दे, कुछ भी पूछ दे। बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है, कैलकुलेशन भी आसान होता है, बस फॉर्मूला याद होना चाहिए और एक बार दो बार की प्रैक्टिस होनी चाहिए, आसानी से कर लेंगे। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर मुझे मैथ नहीं आती और तो मैं क्या करूं। घबराइए मत, जब मैथ का सवाल देता है ना तो मोस्टली उसके ऑप्शन में, उसके ऑप्शन में एक सवाल देता है अथवा करके एक थीरी सवाल देता है, ठीक है। अब उन थीरीज में क्या पूछता है, इसी चीज़ को पूछ देगा कि निम्नलिखित से आप क्या समझते हैं, वर्णन करें। जैसे माध्य माध्यिका बहुलक मध्यमान से आप क्या समझते हैं, इसकी व्याख्या करिए, ठीक है। सहसंबंध गुणांक से आप क्या समझते हैं, इसकी व्याख्या करिए। इंग्लिश इसमें Coefficient of correlation कहते हैं। मानक विचलन Standard deviation से आप क्या समझते हैं, क्या होता है, इसकी व्याख्या करिए। चतुर्थांश विचलन क्वार्टाइल डेविएशन से आप क्या समझते हैं, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, ये कई बार पूछता है। केंद्रीय प्रवृत्ति के माप से आप मेजरमेंट द सेंट्रल टेंडेंसी, वास्तव में central tendency mean median mode ना, ये सेंट्रल टेंडेंसी ही है, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप ही है, उसी के प्रकार है। तो ये आपसे पूछ देगा केंद्रीय प्रवृत्ति के माप से आप क्या समझते हैं। और कुछ और छोटे सवाल है, जैसे सांख्यिकी क्या होता है, डेटा से आप क्या समझते हैं, उन सांख्यिकी की विशेषताएं उपयोग बताइए, या फिर डेटा से आप क्या समझते हैं, डेटा के बारे में आपको बताइए। तो ये वो टॉपिक है जो numerical के अथवा में पूछे जाते हैं, numerical के अथवा में ये सवाल पूछे जाते हैं। तो अगर आप, मैं तो मोस्टली कहूँगा अगर आप numerical कर पाते हैं तो एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, बाकी नहीं तो फिर इसको आप ध्यान से देखिएगा, बट मेक श्योर आप बीच में मत रहिएगा, या तो numerical या तो ये कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है, हाँ कर लीजिए। चलिए अब यहाँ से कुछ और सवाल हैं, उसके बाद जैसे एक अच्छे परीक्षण की कसौटी, criteria for a good test, ये भी पूछा गया है। और अधिगम के सुधार में फीडबैक की क्या भूमिका है, फीडबैक का क्या महत्व है, समझ में आ गया। ये वो सारे पॉइंट्स हैं जिससे अब तक सवाल पूछे गए हैं, आपको बस इतना ही पढ़ लेना है। इतना पढ़ेंगे, पिछले पाँच छः सालों का समरी है, ये समराइज़ है, बस इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं देखना या कुछ नहीं सोचना है, इतना ही पढ़ लीजिए आखिरी समय में, इतना बहुत है, अगर आप पढ़ना चाहें तो इतना बहुत है। अब मुझे पता है कि आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बाकी मैं आपको पीडीएफ तो टेलीग्राम और WhatsApp पे भेज दूंगा, लेकिन अभी आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट मैं हट जाऊँगा, will will wait just a moment बड़ी, ओके जस्ट थोड़ा सा ये कर दूँ। तो ये रहा दोस्तों, आ, आ, क्या टॉपिक आपको पढ़ना है और इतना ही पढ़ना है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। चलिए एक सेकेंड, हाँ जी, okay okay, get get get. चलिए मैं अपने आप को साइड कर लेता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, स्क्रीनशॉट डन। ओके, अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वेरी गुड। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वेरी गुड। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वेरी गुड। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और इसके अथवा में क्या पूछता है इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वेरी गुड, ओके, बहुत अच्छा। और लास्ट है ये हो गया, हाँ स्क्रीनशॉट हो गया। अब मैं आ जाऊँ, चलो मैं आ जाता हूँ। तो ये वो दोस्तों सवाल है जो पिछले पाँच छः सालों के क्वेश्चन पेपर के एनालिसिस करने के बाद बताए बनाई गई है। मैं आशा करता हूँ कि इनकी तैयारी कर लेंगे। जो इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट Videos हैं डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे आपको, कमेंट बॉक्स में मिलेंगे, प्लीज़ एक बार चेक जरूर करिएगा, वहाँ से आपको बहुत ही फ़ायदा हो जाएगा। तो बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में ऐसे ही आपके किसी एनालिसिस के साथ। मैराथन क्लासेस चलेंगी, ये Videos चल रही हैं, जुड़े रहिए। अगर आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो उनतीस से पेपर है, तीस इकतीस तीन दिन मुश्किल से हमारे पास दस बारह पंद्रह दिन है, हम हम एक दूसरे से जुड़े हैं, फिर उसके बाद आप कहीं और चले जाएंगे। <laughs> बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके भविष्य के जीवन के लिए। हमें कोई नहीं है, अब आगे बढ़े, तरक्की करें, हमें क्या चाहिए, और खुश रहिए बस, और क्या। हाँ, चैनल से जुड़े रहिएगा। अब तक अगर आप नहीं जुड़े तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पसंद आती हो वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, जो भी राय प्रतिक्रियाएं दे दीजिएगा। कोशिश करिए कि और लोग जुड़ सकें, अपने दोस्तों तक शेयर करिए। ये तो वीडियो मैं बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूँ, ये आखिरी समय पे ना आप यूँ समझ लीजिए कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो गई। तो आप इसको कॉलेज ग्रुप में भेज दीजिए, वो आपसे नाराज़ नहीं होंगे, ठीक है। इस वीडियो को कॉपी करिए, कॉलेज ग्रुप में भेज दीजिए, या फिर जो आपने फोटोज़ लिए ना उस फोटो को भेज दीजिए कि भाई ये पढ़ लो, बस इतना पढ़ लो, यहीं से सवाल आएगा, वो लोग समझ जाएंगे। नहीं तो लिंक भेज दीजिएगा अपने कॉलेज ग्रुप में, उनके साथ भी कुछ अच्छा आ जाएगा। चलिए, बहुत शुक्रिया, बेस्ट ऑफ लक आपके एग्जाम्स के लिए। मिलेंगे अगले वीडियो में इसके आंसर्स के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, Videos आते रहे चैनल पर, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, दुआओं में याद रखिए। जय हिंद, जय भारत।